बॉलिवुट की खुबसूरत अभीनेत्री सुनाक्षी सिन्हा यू आए दिन अपने सुपर हिट अफ फिल्मों को लेकर लाइम लाइट में सुर्ख्या बटोरती हुई नजर आती है जिनके फिल्मों को देखना दर्शक बेहत पसंद करते हैं और वो हमेशा उन फिल्मों की खुब तारिफ भी करती हैं लेकिन दोस्तों आप जानते हैं कि जहां सुनाली बेंदरे की सभी फिल्मों को देखना दर्शक बहत ही जादा पसंद करते हैं तो वहें इनके होने वाले पति सल्मान खान इनके फिल्मों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं इन फैक्ट वो तेवर सबसे पहले बात करते हैं साल 2015 में रिलीज हुई तेवर की जिसमें सुनाक्षी सिनहा के साथ अरजुन कपूर नजर आये थे जिन्होंने अपने किरदारों को बखुबी परदे पर पेश किया था और इसलिए दर्शकों ने भी फिल्म को बेहत पसंद किया था पर आप को जानकर बहुत ही ज़्यादा हैरानी होगी कि इस फिल्म की कहानी सल्मान खान को बिल्कुल भी पसंद नहीं आये थी और इसलिए सल्मान सुनाक्षी के इस फिल्म को कभी नहीं देखना चाहते हैं नमबर टू इत्तफाक जी हाँ बात करते हैं साल 2017 में आये फिल्म इत्तफाक की जिसमें सुनाक्षी सिन्हा माया के किरदार में तो वहीं विक्रम के किरदार में आक्टर सिधार्थ मलहुतरा नजर आये थे बता दे सफल्म में सुनाक्षी सिन्हा पुलिस के शिकंजे में आ जाती है और पुलिस इंसे काफी पूस्ताच करती है जिस वज़े से इनकी हालात काफी खराब हो जाती है बस इसी कारण से सल्मान सुनाक्षी के सफल्म को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं और ना ही वो पॉलिज में दाखिला लेती है और वहीं पर इनका सामना चार अंचान ब्रस्ट पुलिस वालों से होता है जो इन्हें मुझ्रिम बनाने की कोशिश करते हैं और तब ये खुद को बेगुना साबित करने के लिए खुद लड़ाई लड़ती है जिस दौरान इनकी काफी बुर 2013 में आई रोमैंटिक फिल्म लुटेरा के जिसमें सुनाक्षी सिन्हा पाखी राय चौधरी के करदार में दिखाए देती है जिसे फिल्म की कहानी में पाखी का दिल पूरी तरह तूट जाता है और प्यार से इनका विश्वास उठ जाता है बस इसलिए सलमान खान सुनाक् कुल भी पसंद नहीं है आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरू बताएं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें